Hello my beautiful and handsome souls, जय भोलेनाथ। आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। और आज जल्दी वीडियो आ गया तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि आपकी जो है कौन से विश पूरी होने वाली है, ठीक है, या फिर आपकी जो विश है वो पूरी होने वाली है भी या नहीं, कब तक होगी, यही सब देखेंगे। आपकी विश जो है उसका स्टेटस हम देखेंगे, ठीक है। आप जो भी इतने दिनों से विश कर रहे हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है, हम वही सब देखेंगे। और ये health, carrier, Love सबके ऊपर होगा, ठीक है। लाइफ के सारे एस्पेक्ट से हम देखेंगे इसे। और इसके लिए है ये है pile one, community is the key. और ये है pile two, you are good enough. आपको इन दोनों में से जो भी पाइल अट्रैक्ट कर रही है, आप एक मिनट रुककर सोच ले और फिर चूज करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो गाइस, अगर आप लोगों ने community is the key choose किया है तो ये आप लोगों की रीडिंग है। तो चलिए देखते हैं आपकी जो है कौन से विश पूरी होने वाली है। मैं इसे, मैं इसे यहाँ रख देती हूँ, ठीक है। कौन से विश आपकी जो है पूरी होने वाली है, या फिर आपकी विश जो है पूरी होने वाली है या भी नहीं। ओके ओके सॉरी, कैमरा हिल गया। सबसे पहली बात जो है ये विश का ही कार्ड है, ठीक है। और आपका पहले ही विश का कार्ड आ गया, नाइन ऑफ कप्स। आप पाइसीज हो सकते हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो आपकी साइन हो सकती है। जैसे जैसे कार्ड निकालूंगी मैं आपको बताती जाऊंगी, ठीक है। हो सकता है आप काफी दिनों से, शायद आठ नौ महीनों से किसी चीज का इंतजार कर रहे हो, एक साल से भी शायद किसी चीज का इंतजार कर रहे हो, और सबसे खास करके आप किसी का वेट कर रहे हो आठ नौ महीनों से या फिर एक साल से, आपके पार्टनर का, लवर का, मैरिड हो तो अपनी वाइफ का या फिर हस्बैंड का, ठीक है। लेकिन आप वेट तो बहुत ज्यादा कर रहे हो अपने प्यार के लिए आठ नौ महीनों से, तो वक्त आ गया है कि ये विश आपकी फुलफिल हो जाए, ठीक है। आपका पहले ही कार्ड आ गया, कौन सा विश आपका पूरा होने वाला है। और चलिए देखते हैं आपका कौन सा विश पूरा होने वाला है।
Page of swords, okay, आप काफी टाइम से कुछ काम के लिए देख रहे हो शायद। एक तो आप प्यार अपनी लाइफ में किसी का इंतजार कर रहे हो, दूसरा ये है कि काफी टाइम से आप जो है अपनी carrier में किसी चीज का वेट कर रहे हो, ठीक है। एग्जाम अगर आपने दिया है तो आप अपने carrier में उसका रिजल्ट का वेट कर रहे हो, डेली जाकर चेक करते हो या फिर पढ़ाई कर रहे हो तो एग्जाम का वेट कर रहे हो। लेकिन हाँ, अपने carrier रिलेटेड कुछ प्रमोशन, जॉब प्रमोशन हो सकता है तो स्टेटस देख रहे हो जॉब का कि कब प्रमोशन होगा, क्या होगा। या फिर गवर्नमेंट जॉब, खास करके अगर आप गवर्नमेंट जॉब की ट्राई कर रहे हो तो देख रहे हो कि कौन सा पोस्ट आने वाला है, कौन सा एग्जाम आने वाला है, ठीक है। और आप में से बहुत सारे लोग यहाँ पर स्टूडेंट्स हो, ठीक है, स्टूडेंट हो आप लोग और आप वेट कर रहे हो कि कब आप लाइफ में सेटल हो जाओ। ओके, काफी दिनों से मुझे लगता है, मुझे बार बार यही फीलिंग आ रही है कि आप काफी टाइम से अपने carrier को लेकर बहुत ज्यादा टेंशन में हो, ठीक है। हो सकता है आप कोई जॉब में इंटरव्यू देने के लिए गए हो और उस, उस वो जो जॉब है नहीं मिला आपको, ठीक है। तो आप वेट कर रहे हो कि कब आपको एक अच्छी जॉब मिले और आप बार बार देख रहे हो ये इंसान लेकर कुछ जा रहा है फिर भी देख रहा है। मुझे ऐसा लगता है आप लोग प्राइवेट जॉब करते हो, आप गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई कर रहे हो, या फिर आप एक जॉब करते हो लेकिन एक अच्छा और जॉब के लिए आप ट्राई कर रहे हो, ठीक है। आपका माइंड काफी शार्प है, आप काफी इंटेलिजेंट हो, या फिर ऐसा बोलूं कि आप लोग काफी क्लेवर हो, ठीक है। और काफी क्लेवरली आप हैंडल कर रहे हो चीजों को। आप देख रहे हो कि चीजें कब तक फुलफिल होंगी, लेकिन आपकी विश तो जो है वो फुलफिल हो जाएँगी। फिर से काम, ये देखिए आप लोग प्लानिंग कर रहे हो अपनी carrier में, ठीक है। सात आठ महीनों से आप बहुत ज्यादा वेट कर रहे हो किसी चीज का, या फिर ऐसा हो सकता है कि सात आठ साल से आप किसी जॉब में हो और प्रमोशन नहीं हो रहा है और आप बहुत ज्यादा पेशेंसली वेट कर रहे हो, काफी आपने पेशेंस बना के रखा है और इस वजह से आप बहुत ज्यादा टेंशन में हो, ठीक है। आ, आप में से बहुत सारे लोग यहाँ पर न्यू जॉब ढूंढ रहे हैं और उसके लिए बहुत पेशेंसली पढ़ाई भी कर रहे हैं, या फिर ऐसा बोलूं बहुत ज्यादा इंटरव्यू दे दिया है आपने और वेट कर रहे हो कि कब आपको इंटरव्यू में सक्सेस मिले, ठीक है। आप प्लानिंग कर रहे हो, ठीक है, आप एक प्लानिंग कर रहे हो अपनी लाइफ में कि क्या करें जो हमें ये चीज मिल जाए। ओके, साइन में बता देती हूँ, यहाँ पर है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, टॉरस, कैप्रिकॉन, वर्गो, ठीक है। और आप खास करके मनी मेकिंग में बहुत ज्यादा ध्यान दे रहे हो। अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो आप प्लानिंग कर रहे हो कि ये जो लॉकडाउन हो गया, जो भी प्रॉब्लम हो गया, अभी किस तरह से अपने बिजनेस को जो है वो ग्रो करना है फिर से। अगर पिछले दिनों में बिजनेस में आपका प्रॉब्लम हुआ था तभी आप वही प्लानिंग कर रहे हो। चलिए और देखते हैं आपकी कौन से विश पूरी होने वाली है। ओके, आप लोग शादी करना चाहते हो, शायद मैंने जैसे पहले ही बताया यहाँ पर कुछ लोग मैरिड हैं और वेट कर रहे हैं अपने पार्टनर का, हो सकता है पार्टनर के साथ सेपरेशन में हो, ठीक है, और वेट कर रहे हो कि कब से आ, कब फिर आप लोगों का रीयूनियन हो, या फिर आ, काफी दिनों से मैरिज का आप वेट कर रहे हो, हो सकता है दस महीनों से आप लोग शादी का वेट कर रहे हो, डेट्स नहीं मिल रहे हैं, कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो आप शादी का वेट कर रहे हो और आप चाहते हो जल्दी जल्दी शादी कर लो और ये आपकी विश फुलफिल होने वाली है। आपके लिए एक फैमिली लाइफ आने वाला है। अगर आप दूर रहते हो, जॉब करते हो और फैमिली से भी काफी दिनों से नहीं मिले हो, हो सकता है एक साल से नहीं मिले हो, तो आप बहुत जल्दी अपनी फैमिली से भी मिलने वाले हो। हो सकता है आपके बच्चे हो, ठीक है, या फिर आपके पार्टनर मैरिड हो और उनके बच्चे हो और आप उन्हें देखते होंगे और उनसे बात करने के लिए सोचते होंगे। यही सब विशेस हैं आपकी। चलिए देखते हैं और क्या विश आपकी पूरी होने वाली है। शादी होने वाली है आपकी। Oh I am so sorry guys. और चलिए देखते हैं आपकी कौन सी विश पूरी होने वाली है। ओके, आपके लिए एक नई ऑफर आने वाला है अपनी carrier में, अपनी जॉब में, जो ऑफर आपको एकदम सेटल करके रखेगी लाइफ में, ठीक है। आपके लिए एक नया जॉब ऑफर आने वाला है, ठीक है। आप लोग carrier में जो इतने दिनों से वेट कर रहे हो तो आपके लिए एक नया ऑफर आने वाला है, एक नई जॉब आने वाला है, ठीक है। छह सात दिन के अंदर एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके लिए आएगा, सक्सेस मिलेगी, स्टेबिलिटी होगी। ये जो भी ऑफर आएगा आपकी लाइफ में एक स्टेबल होगा, न्यू बिगिनिंग होगा, ठीक है। गुड न्यूज आपको मिलने वाली है बहुत जल्दी। अगर आप लीगल मैटर के लिए कुछ देख रहे हैं तो आपके फेवर में ही आएगा जो भी डिसीजन आएगा, ठीक है। फाइनेंशियली अगर मैं देखूं तो आप इमोशनल होके कुछ भी डिसीजन नहीं लेने वाले हैं, आप प्रैक्टिकली सोच के एक नई डिसीजन, एक राइट डिसीजन लेने वाले हैं अपनी लाइफ में।
चलिए देखते हैं। ओके, ये देखिए टेन, टेन ऑफ सोर्ड्स। तो डेफिनेटली प्रॉब्लम्स आपकी खत्म होने वाली है। पिछले कुछ दिनों में हो सकता है कुछ लोगों ने आपकी लव लाइफ में या फिर हो सकता है अपने carrier में आपको चीट किया, पीछे से आपको वार किया और आपको इस चीज का बहुत बुरा लगा और चीजें कुछ तरीके से खत्म हुई थी, अपने carrier में प्रॉब्लम हुई थी, लेकिन इस, अ, इसके बाद यही आया है। तो डेफिनेटली, अ, कुछ चीजें आपकी लाइफ में खत्म होने वाली है, प्रॉब्लम्स खत्म होने वाली है और चीजें नई तरीके से शुरुआत होने वाली है। जो भी प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में थी वो सब एंड होने वाला है। लवर्स, डेफिनेटली आप लोग आपके सोलमेट से मिलने वाले हो। जो लोग कमिटेड नहीं है या फिर आप लोग ब्रेकअप सिचुएशन में हो, जो भी है, आप लोग सोलमेट से मिलने वाले हो आपकी, ठीक है। आपकी शादी होने वाली है, आपकी सोलमेट आपको समझने वाले हैं, आप अपने प्यार से मिलने वाले हो, ठीक है। जो आपको समझती है, जो आपसे प्यार करती है, आपको एक कहीं ना कहीं मुझे लगता है जिन लोगों ने ये पाइल सेलेक्ट किया है उन लोगों का ज्यादातर रिकंसिलिएशन, लव, इसी चीज का बहुत ज्यादा मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लाइट रिफ्लेक्शन आ रहा है, ठीक है, यही सब होने वाला है आपकी लाइफ में। वन सेकेंड ओके, मुझे थोड़ा कैमरा एडजस्ट करना पड़ा लाइट रिफ्लेक्शन की वजह से। <clears throat> तो आपकी जो विशेष है अपनी carrier को लेकर, लव लाइफ को लेकर, वो पूरा होने वाला है। और क्या आपकी विश जो है वो पूरी होने वाली है, चलिए देखते हैं। एस ऑफ वॉन्ड्स, ओके, आपके लिए बार बार कुछ नए ऑफर्स आने की बात कर रही है, लेकिन ये आया है रिवर्स में, तो चीजें थोड़ा वक्त लगेगा, ठीक है। नया ऑफर अगर इस तरह से आता, एरीज, लियो, सैजिटेरियस हो सकते हैं आप। अगर ऐसा आता तो मैं बोलती न्यू ऑफर बहुत जल्दी आने वाला है, लेकिन ये रिवर्स आया है, मतलब थोड़ा वक्त लगेगा, ठीक है। जो भी नया ऑफर आएगा आप उसमें बहुत ज्यादा चार्ज होकर काम करोगे, खुश होकर काम करोगे। आ, उस चीज का आपको जैसे लगेगा आपको वो चाहिए ही चाहिए था। एक डिवाइन हैंड आ रहा है, ठीक है, मतलब एक कोई इंसान है जो आपको हेल्प करेगा, आपको रास्ता दिखाएगा। ये एक छड़ी दे रहा है, मतलब एक वॉन्ड दे रहा है, ठीक है, मतलब कोई रास्ता दिखाएगा आपको। और यहाँ पर पत्ते हैं, ठीक है, और कुछ झड़ रहे हैं और कुछ है। अगर आपकी लाइफ में कुछ चला भी जा रहा है ना, कुछ नई चीजें, कुछ अच्छी चीजें आपकी लाइफ में स्टेबल होके रहने वाली है, आपको एक हेल्पिंग हैंड मिलने वाली है आपकी लाइफ में, लेकिन थोड़ा वक्त ये लेगा, ठीक है। चलिए और देखते हैं और कौन से विश आपकी पूरी होने वाली है।
लाइक कर दें मेरे वीडियो को अगर अभी तक आप देख रहे हैं तो। फाइनेंशियल हो सकता है पांच साल से, ठीक है, पांच से छह साल से आप लोगों का फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं चल रहा है, कुछ लोगों का सात साल से भी ठीक नहीं चल रहा है। तो आपकी विश यही है कि मुझे किसी तरफ से कुछ मनी मिले, पैसा मिले, ठीक है। आ, मैं इसीलिए बोल रही हूँ, ये देखिए इनका कंडीशन बहुत ज्यादा खराब है, लेकिन यहाँ पर देखिए एक मनी है, पेंटिकल्स है और यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। मतलब को किसी और से उम्मीद तो है पैसा आने का, ठीक है। अगर आपने सोचा है कि कहीं पर आपका पैसा डूब गया है, मिल नहीं रहा है, बिजनेस किया है, कुछ भी किया है और आपकी हेल्थ भी खराब चल रही है, तो आप अगर सोच रहे हैं कब तक ये एंड होगी, तो ये एंड हो जाएगी और आपको मनी के रिलेटेड कुछ हेल्प मिलने वाली है कुछ लोगों से। कुछ लोग हैं जो आपको पैसे से रिलेटेड कुछ हेल्प डेफिनेटली करने वाले हैं, ठीक है। और आपको आपकी जो मनी कैरियर प्रॉब्लम इतने दिनों से थी ना, वो बिल्कुल खत्म होने वाली है। चलिए देखते हैं और आपकी कौन सी विश पूरी होने वाली है। Page of pentacles in reverse. Okay, मुझे लगता है कि आप में से बहुत सारे लोग जो है यहाँ पर काफी इजीली लोगों को ट्रस्ट कर देते हो और इसी वजह से प्रॉब्लम होता है, ठीक है। मैं आपको सीधा दिखाती हूँ, आप इजीली लोगों को ट्रस्ट कर देते हो, आपकी एनर्जी ऐसी है कि आप थोड़े एज कम हो, 25 से कम या फिर 25 के आसपास की एज के होंगे और आपने कहीं पर पैसा लगाया होगा और आपका पैसा डूब गया होगा और कहीं ना कहीं मुझे लगता है आप काफी दिनों से ट्राई भी कर रहे हो उस पैसे को पाने के लिए और ये कार्ड भी वही दिखाता है। तो थोड़ा वक्त आपको लगने वाला है, ठीक है। अगर ये ऐसा होता तो मैं कहती बहुत जल्दी हो जाएगा, लेकिन ये थोड़ा सा रिवर्स में है। काफी अच्छा कार्ड है, आपकी विश पूरी तो हो जाएगी लेकिन थोड़ी वक्त लगेगी और खास करके आपकी जो मनी की जो भी प्रॉब्लम्स है वो थोड़ा वक्त लेगा, एक साल के अंदर बिल्कुल चीजें ठीक हो जाएंगी, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है इससे आपके लिए। अलोननेस, काफी अकेले पड़ गए हैं आप इस वक्त। आपको जैसे लगता है कि आप ये जो जर्नी कर रहे हैं इस जर्नी में आपको कोई समझने वाला नहीं है और इस वजह से भी आपको लगता है जैसे आपके कैरियर में जो भी टेंशन चल रहा है या फिर लव लाइफ में जो भी टेंशन चल रहा है, आपको लग रहा है कोई नहीं है आपको समझने वाला, आप अकेला फील करते हो। आप अपनी लाइफ में अबंडेंस चाहते हो, खुशियां चाहते हो और आपको अपनी लाइफ में अबंडेंस और खुशियां मिलने भी वाला है, ठीक है।
लेटिंग गो, चीजें जो खराब थी, जैसे यहाँ पर मैं फाइव, फाइव ऑफ पेंटिकल्स पे भी मैंने बोला कि चीजें हाँ खराब हुई थी इन पास्ट, चीजें थोड़ी सी खराब हुई थी अपने carrier में जो भी में, या फिर लव लाइफ में किसी ने आपको चीट किया, ठीक है, डेफिनेटली carrier में किसी ने आपको चीट किया होगा यहाँ पर, क्योंकि सेवन ऑफ सोर्ड्स है, तो आप उसे छोड़ दो, ठीक है, उनको उनका उनका कर्म का फल मिल जाएगा आपको, लेकिन आपके लिए एक अच्छी चीज अपनी लाइफ में आने वाला है। ट्रांसफॉर्मेशन, ये देखिए मैं, मैंने यही बोला अच्छी चीज आने वाली है अगर आप पुरानी चीजों को लेट गो करोगे, और आ गया यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन। डेफिनेटली काफी अच्छे कार्ड्स आए हैं आपके लिए, आपकी लाइफ में एक न्यू बिगिनिंग आने वाला है, एक नई शुरुआत आने वाली है। द वर्ल्ड, जो चाहिए आपको मिलने वाला है, दुनिया की सारी खुशियां आपको मिलने वाली है, आपको एक हेल्पिंग हैंड मिलने वाला है, ठीक है। और इम्पोर्टेंट डेट्स की अगर मैं बात करूं तो, तो मुझे लगता है यहाँ पर है one nine five seven two ten six one eight ten fifteen, इस तरह की नंबर्स इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, ठीक है। अगर रीडिंग पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाय गाइस। हेलो गाइस, अगर आप लोगों ने चूज किया है यू आर गुड इनफ, तो ये आप लोगों की रीडिंग है। तो चलिए देखते हैं कि आपकी कौन सी विश या फिर कौन सी विश पूरी होने वाली है, या फिर विश पूरी होने वाली है भी या नहीं। I am so sorry guys, ये देखिए कैसे गिर गया। एरीज, लियो, सजिटेरियस हो सकते हैं आप, ठीक है। और विक्ट्री मिलने वाली है, जो भी काम के लिए आप इतनों दिनों से वेट कर रहे हो उस काम में आपको एक विक्ट्री मिलने वाली है, आपको एक जीत मिलने वाली है। मुझे लगता है आप लोग, बहुत सारे लोग यहाँ पर आर्मी में हो सकते हो, या फिर क्योंकि इंसान यहाँ पर घोड़े पर बैठा है और पुराने जमाने में वॉरियर्स ऐसे होते थे, और अब भी हमारे वॉरियर्स कौन है, जो लोग डिफेंस में, पुलिस में, यही सब लाइन में है, वो हमारे वॉरियर्स हैं, और आप उसी लाइन में भी हो सकते हो मुझे लगता है। लेकिन हाँ, आप काफ़ी दिनों से किसी चीज़ का जो है वेट कर रहे हो, और आप छः हफ्ते के अंदर आपको एक गुड न्यूज़ मिलने वाली है, डेढ़ महीने के अंदर, यहाँ आप देख पा रहे होंगे।
आपको जीत मिलने वाली है। ज़रूरत है बस थोड़े सा आपको कोऑर्डिनेशन रखने की। अगर आप किसी के साथ कुछ काम कर रहे हो, पार्टनरशिप में हो या फिर अपनी लाइफ में बैलेंस नहीं बना पा रहे हो तो आप बैलेंस बनाओ। लोग आपको हेल्प करेंगे डेफिनेटली। यहाँ पर लोग भी है तो लोग आपको हेल्प करेंगे इसके लिए। अगर आप किसी से हेल्प मांगोगे तो आपको विक्ट्री मिलने वाली है, आप जो भी चाहते हो अपनी लाइफ में। और आपकी कौन से विश पूरी होने वाली है? जस्टिस लिब्रा की एनर्जी है यहाँ पर। तो मुझे यही लगता है कि डेफिनेटली आप में से बहुत सारे लोग यहाँ पर डिफेंस लाइन में हो। और एक बात है कि आप बहुत दिनों से, हो सकता है आपकी कुछ प्रॉपर्टी केसेस चल रहे हो, ठीक है, और हो सकता है कुछ गलत हुआ है आपके साथ, कुछ लोगों ने कुछ गलत किया हो और आप केस लड़ रहे हो किसी रिलेटेड, और जस्टिस आने वाला है। अगर आप सही होंगे तो आप आपकी फेवर में ही आने वाला है जजमेंट, ठीक है। मैं जस्टिस कार्ड देके ये कभी नहीं बोलती कि आपको जस्टिस मिलने वाली है, मैं ये बोलती हूँ कि अगर आपने सही काम किया है तभी आपको जस्टिस मिलेगा, ठीक है। अगर गलत काम किया होता तो हमारी हमें जस्टिस कभी नहीं मिलता, ठीक है। और अगर हम सही हैं तो हमें डेफिनेटली मिलता है। तो आपको जस्टिस मिलने वाली है। आप एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग माइंडेड हेडेड पर्सन हो, चीज़ें काफ़ी सही और गलत तरीके से आप देखते हो, ठीक है। मतलब जो ठीक है ठीक है, जो गलत है गलत है। आप लोग हमेशा जो है एक सही चीज़ के लिए आवाज़ उठाते हो और आपकी विश यही फुलफिल होने वाली है कि अगर आप आपके साथ कुछ इनजस्टिस हुआ था लाइफ में, लोगों ने कुछ किया था या फिर जॉब में या फिर लव लाइफ में, तो आपको जस्टिस मिलने वाली है। आपने जितना कष्ट किया है, वेट किया है, उस चीज़ का आपको उसका फल मिलने वाला है, ठीक है। ओके, यहाँ पर दो कार्ड्स आए हैं। एक तो है <clears throat> एरीज लियो सजिटेरियस की एनर्जी है यहाँ पर, एक तो है टेन ऑफ वॉन्ड्स, ठीक है। आप लोग बहुत ज्यादा परेशान हो, ठीक है। किसी काम को लेकर आपने स्टार्ट किया था लेकिन फिलहाल आप कुछ काम करके बहुत ज्यादा थक गए हो। आप हो सकता है चेंज चाहते हो अपनी लाइफ में, आपको कुछ चीजें प्रॉब्लम दे रही है। हो सकता है आप पर अपनी लव लाइफ का, फैमिली का, काम का कुछ डेफिनेटली प्रेशर है और आप उसे ना ही छोड़ पा रहे हो, ना ही उसे साथ लेकर अपनी जिंदगी में आगे बढ़ पा रहे हो। आप टेंशन में बहुत ज्यादा हो, ठीक है। आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपके ऊपर किसी ने बहुत सारे बोझ दे दिया है, आपको बहुत इस चीज की वजह से बुरा लग रहा है। लेकिन क्या होगा, द सन आया है तो सब कुछ ठीक होने वाला है।
आप अगर फ्रीली कोई भी डिसीजन नहीं ले पा रहे हो तो आप अभी लेने वाले हो, ठीक है। आप अपने माइंड को फ्री करने वाले हो। एक बच्चा है यहाँ पर और कितना खुश है देखिए, तो आप इस तरह के एक बच्चे होने वाले हो और बिल्कुल ओपन माइंडेड होने वाले हो, खुश होने वाले हो, इस तरह के एक पर्सन आप होने वाले हो। आगे जाकर आपको यही सब खुशियां मिलने वाली है। हाँ, आपके लाइफ में जो भी प्रॉब्लम है वो सब खत्म होने वाली है। और आपकी कौन सी विश, और मुझे लगता है खास करके अगर आप जॉब रिलेटेड कुछ कर रहे हो या फिर carrier रिलेटेड कुछ देख रहे हो तो वो चीज़ भी आपकी लाइफ में सही होने वाली है। मजिशियन, ओके, आपको अपनी लाइफ में बहुत जल्दी सब कुछ मिलने वाला है, प्रॉस्पेरिटी, लव, अफेक्शन, जॉब, सब कुछ, ठीक है। आप एक ऐसे पर्सन हो जो अपने काम करके लोगों को अट्रैक्ट करते हो, अपने टैलेंट से, अपने नेचुरल टैलेंट से आप लोगों को अट्रैक्ट करते हो, तो आपको सब कुछ मिलने वाला है। इसके पास सब कुछ है, इसके पास काम भी है, लव भी है, सब कुछ है, ठीक है। तो आपको वो सब अपने कर्म का फल मिलने वाला है। और आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे हो, आप जो भी काम करना चाहते हो मैनिफेस्ट कर रहे हो अपनी लाइफ में, और एक मैजिक होने वाला है। आपने अभी तक अगर मैनिफेस्टेशन नहीं किया है तो करो, अगर आपने कर लिया है तो आपने बहुत अच्छे से किया है और आपको उसका फल मिलने वाला है, ठीक है। यूनिवर्स आपको वो देने वाली है। और एक बात मुझे लगता है कुछ लोग हो सकते हैं यहाँ पर आप पर ब्लैक मैजिक भी किया होगा, कुछ लोग जो नहीं चाहते होंगे कि आपकी सिचुएशन बेहतर हो, लेकिन ये सब खत्म होने वाला है। और सन का कार्ड आया है, जस्टिस का कार्ड आया है, मतलब अगर कुछ लोग आपको ब्लैक मैजिक भी किया होगा या फिर आपके आसपास अपने किसी को भी किया होगा जो जिससे आप प्रभावित हो, तो वो सब भी खत्म होने वाली है। चलिए और देखते हैं क्या आपकी कौन सी विश, क्या कुछ होने वाला है। आप अपनी सोलमेट से मिलने वाले हो, ठीक है। आपको गिफ्ट्स मिलने वाली है। मुझे लगता है आप काफ़ी टाइम से किसी से लव ऑफर चाहते हो, आपके पर्सन से चाहते हो, आप दूर हो और चाहते हो उनसे आपको प्यार का एक ऑफर मिले, तो आपको मिलने वाली है। आपके पास्ट लाइफ लवर है ये, मतलब पिछले जन्म का रिश्ता है उनके साथ आपका। आप में से यहाँ यहाँ बहुत सारे लोग हैं जो काफ़ी टाइम से अपनी मदर से नहीं मिले हैं, ठीक है, तो मदर से भी आप मिलने वाले हो। आप उन्हीं से मिलने वाले हो जिसके साथ आपका बहुत ज़्यादा लगाव हो, प्यार हो। ये लव आपके बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड, हस्बैंड, वाइफ हो सकते हैं या फिर आपके मदर हो सकते हैं, ठीक है। चलिए और देखते हैं आपकी कौन से विश जो है पूरी होने वाली है। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसीस हो सकते हैं आप। किसी ने लाइक कर दे मेरे वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो। किसी ने कहा था कि आप पहले की पाँच छः कार्ड के साइन बताते हो और नहीं बताते हो, ऐसा कुछ नहीं है।
जो कार्ड आता है हम उसी हिसाब से बताते हैं। वॉन्ड्स का कार्ड एक बार आया तो हम एक बार हमने बता दिया, बार बार आएगा तो नहीं बताएंगे ना, ठीक है। लिब्रा का कार्ड एक बार आया तो जस्टिस का आ गया तो लिब्रा का कार्ड आ गया, और फिर हम लिब्रा कहाँ से बताएं, आप यही बताएं, तो ऐसा कुछ नहीं है। The fool, okay, आप केयरलेस होके आगे बढ़ने वाले हो। मुझे ऐसा लगता है कि पिछले कुछ टाइम से आप जो भी चीज चाह रहे थे, ठीक है, आप उसके लिए बहुत ज्यादा केयरलेस थे, ठीक है। आप मेहनत कर रहे थे लेकिन सही तरीके से मेहनत नहीं कर रहे थे। आप चाहते बहुत कुछ है, आपके पास नॉलेज बहुत ज्यादा है, लेकिन मुझे लगता है कहीं ना कहीं आप जिस जहां पर भी नॉलेज आप यूज कर रहे हो वो सही नहीं है, ठीक है। आपको अपने विश फुलफिल होने के लिए जानना पड़ेगा कि आप जो भी रास्ता चुन रहे हो क्या वो सही है अपने carrier में, अपनी लाइफ में, आप ये देखें, ठीक है। अगर रास्ता ही सही नहीं होगा तो आप जितना भी मेहनत कर लो तो चीज़ें तो सफल नहीं होंगी ना। तो आपको थोड़ा सा, अगर आपको अपने दोस्त या फिर फैमिली कोई समझा रहे हैं कुछ, तो आप सुनने की कोशिश करो और सम, समझने की कोशिश करो कि कभी-कभी हमें जीवन में रास्ता बदलना भी पड़ता है। हो सकता है आपका जॉब चेंज हो, ठीक है, आपकी हो सकता है ये विश हो कि आप कहीं बाहर जाएं, अब्रॉड जाएं, अब्रॉड में जाकर घूमें फिरें या फिर जॉब के रिलेटेड जाएं, और ये होने वाला है। आप ट्रैवलिंग करने वाले हो आज से तीन हफ्ते के बाद, दिसंबर के आखिरी में आपके लिए एक ट्रैवलिंग का प्लान मुझे यहाँ पर होता हुआ दिख रहा है। तो आप, आपकी यही विश पूरी होगी कि आप ट्रैवल करने वाले हो अपनी लव वन से मिलने के लिए, अगर चाहो तो किसी से भी आप ट्रैवल करने वाले हो। हो सकता है आपको लाइफ में कुछ लोगों ने चीट किया हो, हर्ट किया हो, ठीक है। एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनाई साइन हो सकती है आपकी। हो सकता है लाइफ में आपको कुछ लोगों ने जो है चीट किया हो, हर्ट किया हो, और आप इसी वजह से आप केयरलेस हो गए हो। आपको ज़रूरत है चीज़ें समझने की, और जब आप समझ जाओगे तो आपकी विश झट से पूरी हो जाएगी। आप, आप जब भी जहाँ भी जाएंगे लोग आपको हर्ट करते होंगे। इस तरह की आपकी सिचुएशन यही होगी कि आप जहाँ भी जाते होंगे लोग आपको हर्ट करते होंगे, ठीक है। तो आपको देखने की ज़रूरत है कि लोग आपको कोई हर्ट ना करें। नाइट ऑफ पेंटिकल्स, काम के रिलेटेड एक बहुत अच्छा, एक अगर आप न्यू जॉब चाहते हो ना, ठीक है, अगर आप कहीं न्यू जॉब चाहते हो ट्रैवल करके, या फिर काम में स्टेबिलिटी नहीं था तो काम में आपका एक स्टेबिलिटी होने वाला है, ठीक है। आ, मतलब एक सिक्योर जॉब आपको मिलने वाला है जहां छोड़कर आप कहीं नहीं जाने वाले हो। इससे पैसा भी बहुत अच्छा आएगा और आप अपने लाइफ में आ, सब कुछ फुलफिल होता हुआ आपको लगेगा, जैसे लगेगा carrier अभी बिल्कुल सेटल है, ठीक है। लव लाइफ में अगर देखूं तो प्रॉब्लम थोड़ा बहुत चलेगा, मतलब हो सकता है अभी भी आपकी लव लाइफ में प्रॉब्लम थोड़ा बहुत चल रहा हो, बात नहीं हो रही हो और इसी वजह से यहाँ पर सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड आया है। अर्थ साइन हो सकते हैं आप, कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस। एम्परर, काम पर, काम का बहुत ज़्यादा प्रेशर आने वाला है आप पर, ठीक है। आ, मतलब ऐसा मैं बोल सकती हूँ कि काम का थोड़ा प्रेशर आप पर आने वाला है, काम आप बहुत ज़्यादा करने वाले हो और आप बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल पर्सन बनने वाले हो और जो लोगों की सुने, मुझे लगता है आपकी जो भी विश है वो फुलफिल हो जाएगी। आपको थोड़ी ज़रूरत पड़ेगी सलाह लेने की। अगर आपके घर में कोई बुजुर्ग आदमी है, बुजुर्ग इंसान है, तो आप उनसे सलाह लो, वो आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझा देंगे क्या करना है अगर आप कोई भी सिचुएशन में स्टक हो तो। कॉम्प्रोमाइज़, आपको थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी अपनी विश फुलफिल करने के लिए, ठीक है। अगर आप चाहते हैं आपका विश पूरा हो तो आपको कुछ कॉम्प्रोमाइज़ तो डेफिनेटली करना पड़ेगा। हो सकता है आप अपनी जो है कोई काम करना चाहते हो अगर और नहीं हो रहा है तो आपको किसी को समझाने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि एम्परर के पास ही आया है कंप्रोमाइज़, तो डेफिनेटली आपको किसी की हेल्प लेने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप चाहते हो कि मैं किसी का हेल्प ना लूँ तो थोड़ा प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ सकता है, लोग आपको हर्ट कर सकते हैं, तो आपको थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज सिचुएशन के हिसाब से खुद को एडजस्ट करने की ज़रूरत पड़ सकती है आगे जाकर। ऑर्डिनरीनेस, छोटी छोटी चीज़ों में आप खुशियां ढूंढने की कोशिश करो, ठीक है। आ, हमारी लाइफ में हम अक्सर बड़ी बड़ी चीज़ों में खुशियां ढूंढने की कोशिश करते हैं, आप छोटी छोटी चीज़ों में जो है खुशियां ढूंढने की कोशिश करो। डेफिनेटली छोटी छोटी चीज़ों में आपको खुशियां मिलने वाली है, आपकी जो भी विश होगी वो फुलफिल होने वाली है और आपको छोटी छोटी खुशियां से ही बड़ी बड़ी खुशियां मिलेगी। डायरेक्टली बड़ी खुशियां मिलने के लिए वक्त है, क्योंकि सन का कार्ड आया है, मजिशियन, जस्टिस, सब कुछ आपका विश तो पूरा होने वाला ही है, लेकिन आप उससे पहले छोटी छोटी जो खुशियां हैं आपकी लाइफ में वो भी देखें। क्रिएटर, आप कुछ नई चीज़ें ट्राई करने वाले हो और थ्री ऑफ वॉन्ड्स भी आया है, तो डेफिनेटली आप कहीं ट्रैवल करके जाने वाले हो, नई चीज़ें आप स्टार्ट करने वाले हो, ठीक है। आपके पैशन को हो सकता है आप ध्यान दो, ठीक है। वॉन्ड्स का कार्ड इतने सारे आए हैं, आपका जो पैशन है, ठीक है, आप एक तो हम लिविंग के लिए कुछ जॉब करते हैं, लेकिन हमारे पैशन और कुछ होते हैं, तो अगर आपके पैशन कुछ है तो आप डेफिनेटली अपने पैशन को फॉलो करो। अगर आपका एक यूट्यूब चैनल है या फिर अगर आप कुछ भी करते हो जो सोशल मीडिया पर अगर आप कुछ भी करते हो तो अपने पैशन को आप फॉलो करें, यही चीज़ आपको एक दिन सक्सेस देगी।
Creativity, okay, creator and creativity, definitely आप जो भी चीज लेकर अपनी लाइफ में जी रहे हो, एक नई चीज क्रिएट करो, ठीक है, नई तरीके से चीजें देखो, क्रिएटिविटी लाओ अपने जीवन में। अगर उसी तरीके से जैसे आप चल रहे हो, अगर चीजें नहीं हो रही है तो नई तरीके से करके देखो, हो सकता है हो जाए। इंपॉर्टेंट डेट्स है यहाँ पर 1, 5, 4, 6, 11, 10, 21, 1, 3, 5, 8, इस तरह के नंबर्स है। जीरो, जीरो भी कुछ लोगों का, ऐसा मैं डेट ऑफ बर्थ तो नहीं बोलूंगी, लेकिन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अगर रीडिंग पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Bye guys.